नरकटियागंज शिकारपुर थाना अंतर्गत चीनी मिल के भसुरारी कटहरवा फार्म पर खूंटी गन्ना की खेताई करने गए चीनी मिल कर्मियों को महिलाओं ने रोक दिया। उस जमीन को अपनी जमीन बताकर हंगामा करने लगे। सूचना पर शिकारपुर पुलिस पहुंची और महिलाओं को समझाने का भरसक प्रयास किया, लेकिन महिलाएं वहां अड़ी रहीं। इसके बाद SDM Surya Prakash Gupta, DCLR Chandrashekhar Kumaran भी वहां पहुंचे। चीनी मिल के अधिकारियों और उन महिलाओं से मामले में बातचीत की। दोनों पक्ष को सुनने के बाद SDM ने जल्द से जल्द भूमि से संबंधित कब्जात प्रस्तुत करने का निर्देश दिया। SDM ने बताया कि दोनों पक्ष से कागजातों की मांग की गई है, तब तक खेत की जुताई नहीं करने के लिए कहा गया है। SDM के आश्वासन के बाद महिलाएं वापस लौट गई। बता दें कि चीनी मिल के इस फार्म पर चल रहा विवाद बीते मार्च के प्रथम सप्ताह में सीओ और थानाध्यक्ष के जनता दरबार में भी पहुंचा था, जिसमें अधिकारियों ने कथित पर्चाधारियों को कहा था कि मामला जिला पदाधिकारी के यहां लंबित है, उक्त भूखंड पर किसी प्रकार का कहना अवरोध उत्पन्न नहीं करें। बताया जा रहा है कि चीनी मिल की भूमि पर दर्जन भर पर्चाधारियों के नाम से उन्नीस सौ छियासी डैश सत्तासी में पर्चा निर्गत किया गया था। मामला उच्च न्यायालय में पहुंचा और वर्ष उन्नीस सौ तिरानवे में न्यायालय ने पर्चाधारियों का पर्चा निरस्त करते हुए जिला पदाधिकारी को वे भूमि भूधारी चीनी मिल को कब्जा दिलाने का आदेश दिया। जो भूमि चीनी मिल के कब्जे में है, उस पर चीनी मिल द्वारा हर साल गन्ने की खेती की जा रही है। खूंटी गन्ने की जुताई के लिए चीनी मिल के कर्मी गए हुए थे, लेकिन महिलाओं ने निर्गत पर्चा की भूमि बताकर उसकी जुताई करने से चीनी मिल कर्मियों को रोक दिया। इसके बाद हंगामा की स्थिति बन गई। SDM द्वारा उन महिलाओं और चीनी मिल से कब्जा की मांग की गई है।
मामला का बा हमनी के बाप दादा के रहल बाप दादा के हमनी के बंटवारा हो गइल बा। आ ये बार जब की आइल बानी लो तो ये बार मुंह जोड़ के रुपया के दल से जो है ना कहीं रोक देता लोग कागज दाब देता
फेकला तानी लो हमनी के आई करता
SDM साहब का करनी है राय रहनी है SDM साहब कागज मंगनी है।
तो ये बार कागज तो हम मंगनी।
एकरा पहिले कागज देले बानी लोग
पचास बार कागज दियाइल बा।
आ फिर कागज कागज मांगता लोग।
थाना में हजार बार कागज देनी सब।
आ सीओ के लगा से कागज ना।